यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत, अभ्युत्थानम धर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम्। इसका साधारण अर्थ तो यह है कि भगवान कहते हैं कि जब भी धर्म की हानि होगी, अधर्म बढ़ेगा, तो उससे मुक्त दिलाने के लिए मैं आता रहूंगा। इसको मैं आपसे और खुद से जोड़ता हूं कि जब भी आपकी परीक्षाएं आएंगी, जब भी आप जीवन में परेशान होंगे, तो आपको थोड़ी सी हमारे अध्यात्म से, हमारे धर्म से जोड़ने के लिए और उससे प्रेरणा पाने के लिए मैं आपके साथ जुड़ता रहूंगा। मेरा नाम है अवनीश त्रिपाठी। आज मैं आपको बहुत छोटे से सेशन में bhagwat gita, जो केवल एक धर्म ग्रंथ नहीं है, इसको आप किसी अर्थ में ले सकते हैं। आपको एक गाइड बुक लगे, आपको एक जीवन का नीति शास्त्र लगे, आपको एक मोटिवेशन पाने वाली को, का पाने वाला कोई जरिया लगे, या अगर आपके धर्म में विशेष रुचि है, आप आस्तिक आस्तिक हैं, आस्था है, तो भगवान के मुख से निकलने वाला गीत कह लीजिए। एक ऐसा कंप्लीट वर्क जिसके बाहर कोई समस्या इस दुनिया में है नहीं। वहां से मैं कुछ छोटे छोटे एक दो बिंदु आज लाया हूं जिससे आपके जीवन में सहजता आ सके, आसानी आ सके और आप अपने 2024 जो आने वाला है, नया साल आने वाला है, उसमें सक्सेस को महसूस कर सकें। देखिए, सक्सेस तो उसकी कोई परिभाषा नहीं है, कोई उसकी सीमा नहीं है, लेकिन आपने कुछ अच्छा किया या कर रहे हैं ये महसूस कर सकें। तो वैसे तो गीता की हर एक लाइन, हर एक श्लोक बहुत इंपॉर्टेंट है और जीवन की सारी समस्याओं की आ, का जो समाधान है उसमें छुपा हुआ है। फिर भी मैं एक दो जरूरी चीजों पर जरूर डिस्कशन करना चाहूंगा। सबसे पहले मैं आपसे शेयर करना चाहूंगा बच्चों ये श्लोक जो कि द्वितीय अध्याय का है। आपको पता है गीता में ज्ञान योग, कर्म योग, भक्ति योग, तीनों का संश्लेषण है, तीनों चीजें बताई गई हैं। तो जो द्वितीय अध्याय है उसका जो सैंतालीसवां श्लोक है, कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन मा कर्म फल हेतुर्भूमा ते संगो स्व कर्मणि। तो ये जो श्लोक है ये आपके जीवन में इस समय सबसे महत्वपूर्ण श्लोक है। आपकी परीक्षाएं नजदीक है, आपको लग रहा है क्या रिजल्ट आएगा, आपको लग रहा है आप कैसा परफॉर्मेंस करेंगे, आपको लग रहा है कि आने वाला समय कैसा होने वाला है। तो ये श्लोक जहां पर भगवान एकदम स्पष्ट कहते हैं कि तुम्हारा कर्तव्य, तुम्हारा काम केवल कर्म करना है, फल पर ना तुम्हें अधिकार है और ना तुम्हें उसकी चिंता करनी चाहिए। इसका अर्थ यह नहीं है कि आप कभी रिजल्ट अच्छा लाने के बारे में ना सोचें। इसका अर्थ यह है कि आप उसे सोच के चिंतित होकर मत बैठ के समय बर्बाद करिए, क्योंकि स्पष्ट बात है कि आपके हाथ में रिजल्ट नहीं है। जब नहीं है तो पहली बात तो यह सोच लेना कि खराब ही होगा, यह भी गलत बात है। दूसरी बात, मेरा अच्छा नहीं हुआ तो कुछ हो ही नहीं सकता, यह भी गलत बात है। तीसरा, उस सोचने से होगा क्या, यह भी सही बात है। आप कितना भी सोच लीजिए, सिवाय समय बर्बाद होने के, डिमोटिवेट होने का कुछ नहीं है। तो यह कहा क्यों गया? कुछ लोग इसको नकारात्मक लेते हैं कि यार जब फल की बात नहीं करेंगे तो हम कर्म क्यों करें। नहीं, फल की चिंता न करने की बात कही गई है। इससे होगा क्या, आपके अपने काम में आपका डेडिकेशन और डिस्ट्रैक्शन नहीं हो, ये बना रहेगा। डेडिकेशन बना रहेगा और डिस्ट्रैक्शन ना हो, आप भटके ना, ये होता रहेगा।
जैसे आप गाड़ी चला रहे हैं और दो किलोमीटर गाड़ी बार लड़ न जाए, लड़ न जाए, ये सोचते रहिए तो गाड़ी सही में लड़ जाएगी। लेकिन आपको पता है भाई मैं चलाता रहूंगा, आगे जो परिस्थिति आएगी देख लूंगा, तो इससे आपकी गाड़ी सही दिशा में दौड़ेगी। तो अपने जीवन में इस बात को आप उतार लीजिए कि हमें केवल कर्म करने का अधिकार है। हम आज अपना इतना बेहतर बनाएंगे कि कल हमारा वैसे ही बेहतर हो जाएगा। तो ये जो श्लोक है ये कर्म योग बताता है कि आपके हाथ में कर्म है और कर्म से ही भाग्य बनेगा आपका। जैसा आप कर्म करेंगे, जैसा आप बीज बोएंगे, वैसा आपका भाग्य बनेगा। मैं लास्ट में एक और श्लोक इसी से संबंधित बहुत जरूरी आऊंगा कर्म सिद्धांत पर। तो एक तो अपने जीवन में ये उतार लो, अभी इसी वक्त सोच लो कि मुझे सिर्फ और सिर्फ कर्म करना है, बाकी फल सोचना ही नहीं है। हाँ, लेकिन कर्म करने में कोताही नहीं करूंगा, जी भर के कर्म करूंगा, फल तो अच्छा होगा ही, इसमें कोई दो राय नहीं है। अगर आप बहुत अच्छा ले गए तो वैसे ही अच्छा है, अगर कुछ कम रह गया तो आपके समझिए कि कुछ बुरे पाप कटे, आपकी कमियां उजागर हुई और आप और बेहतर कर सकते हैं। तो आज से फल की चिंता नहीं, रिजल्ट की चिंता नहीं। रिजल्ट के बारे में आप सोच सकते हैं कि हमें कैसे रिजल्ट आना है, क्या प्रोसेस होगा, चिंता उसकी नहीं करनी है, ना उस पर आपका अधिकार है। आप करके देख लीजिए, मैं चैलेंज करता हूं, किसी को यह लगता हो कि रिजल्ट उसके हाथ में है तो मुझे बता देना, या रिजल्ट क्या आएगा किसी को पता हो तो मुझे बता देना। जब नहीं पता तो चिंता क्या करना, पहली बात। दूसरा एक बहुत महत्वपूर्ण सवाल जो हर बच्चा परेशान रहता है कि सर मैं करना तो चाहता हूं पर मन नहीं लगता। सबसे पहले बता दूं कि मन कोई ऐसी चीज नहीं है जो सभी लगा लें। बड़े बड़े सिद्ध जो होते हैं, मैंने पढ़ा है कई जगहों पर कि मन सिद्धों का लगता है। सुना है धर्मों, धर्म गुरुओं के, जो हमारे धार्मिक गुरु, आध्यात्मिक गुरु लोग हैं, उनके मुख से सुना है, वो कहते हैं कि मन तो सिद्धों का लगता है, हम जैसे लोगों का नहीं लगता है, सबको लगाना पड़ता है। अब सोचो अर्जुन इतने बड़े महात्मा, वो भगवान से पूछ रहे हैं गीता में, चंचल ही मना कृष्ण प्रमाथि बलवृद्धम तस्याहम निग्रहम मन्ये वायु रिव सुदुष्करम। वो कहते हैं कि जैसे हवा हाथ से निकल जाए उससे भी कठिन, एक बार तो हवा को भी कंट्रोल कर लूं लेकिन मन उससे भी बलवान है, वो एकदम से निकल जाता है, कंट्रोल में ही नहीं आता, मैं क्या करूं। यही आप लोग कहते हैं सर मन नहीं लगता, याद नहीं होता, स्मृति चली जाती है। पहली बात तो गीता में भी बताया गया है कि जो काम है, जो गलत धारणाएं हमारे अंदर पैदा होती हैं, वो हमारे अंदर क्रोध पैदा करती हैं, फिर हमारी स्मृति उससे नष्ट होती है। तो पहले तो हमें अपने इंद्रियों पर नियंत्रण रखना है। दूसरा, जब पूछा गया है कि मन को कैसे कंट्रोल किया जाए, इस प्रश्न को डाला है, फिर मैंने उत्तर लिखा है। यह प्रश्न आपके तरफ से अर्जुन कर रहे हैं भगवान से, आप सभी लोगों के तरफ से, और तब भगवान उसका क्या जवाब दे रहे हैं? भगवान उसका जवाब देते हैं, असंशय महाबाहो मनो दुर्निग्रह चलम अभ्यासेन तु कौन्तेय वैराग्याण च गृहाते। बहुत महत्वपूर्ण। उन्होंने कहा बिल्कुल मैं मान गया अर्जुन, मैं मानता हूं कि इस मन को, इन्होंने कहा कि निसंदेह ही मन बहुत चंचल है और कठिन है इसको संभालना। भगवान ने किसी जादू की बात नहीं की कि अर्जुन तेरा मन नहीं लग रहा, ये ले जादू और तेरा मन लगने लगेगा, नहीं, किसी चमत्कार की बात नहीं की। भगवान ने स्पष्ट कहा अभ्यास ही नहीं कौन थे, क्योंकि वो जानते थे कि यह सवाल केवल अर्जुन का नहीं है, यह सवाल अर्जुन के रूप में आप सभी, हम सभी का है। उन्होंने कहा कि आप क्या करिए, अभ्यास करिए, बार बार लगाइए, एक बार मन भागे फिर लगाइए, नहीं मैं तो करके रहूंगा, फिर लगाइए, फिर लगाइए कि नहीं मैं तो पढ़ के रहूंगा, कैसे मैं नहीं पढ़ूंगा, मैं बिल्कुल पढ़ूंगा, मेरा कर्म है, पहले ही बता दिया हूं कि आपका कर्म पर अधिकार है, उस कर्म में यह अभ्यास भी है कि मैं बार बार अभ्यास करूंगा, भूलेगा फिर याद करूंगा, फिर बैठूंगा, फिर बैठूंगा, इस मन को मारो।
इसको मारना है, इसको नियंत्रण में करना है अभ्यास से। और वो अभ्यास करने के साथ साथ आपको वैराग्य करना पड़ेगा। वैराग्य मतलब क्या होता है? पढ़ रहे हैं, फोन आ गया, हेलो भाई चलो जरा पबजी खेलते हैं, हेलो भाई चलो चौराहे पे मोमोज खाते हैं, हेलो भाई चलो जरा दोस्त के यहाँ पार्टी करके आते हैं। इसमें आपने दुनिया को फंसा रखा है। वैराग्य मतलब वहां से काटो, कनेक्शन कट करो। जो जो आपको चीजें, जो जो लोग, जो जो क्रियाएं आपको जीवन में भटका रही हैं, आप उनसे अलग होइए। वैराग्य। कछुआ देखा है आपने? कछुआ वो क्या करता है, जब देखता है कि उसको कोई समस्या है, परेशानी है, तो वो तुरंत अपने हाथ पैरों को उस, वो जो पत्थर का रहता है ऊपर उसके, उसके अंदर सिकोड़ लेता है। ऐसा ही आपकी जो इंद्रियां हैं ना, ये आंख, कान, जिससे आप देख रहे हैं, सुन रहे हैं, दुनिया में भटक रहे हैं, इसको आप सिकोड़ लीजिए परीक्षा तक कि मुझे कुछ ना देखना है, ना किसी से मिलना है, मुझे वैराग। वैराग मतलब नहीं कि घर द्वार छोड़ दीजिए, वैराग मतलब वो चीजें जो आपके अभी काम की नहीं है, आप उनसे अपने आप को कट ऑफ कर लीजिए। जब वहां से कट ऑफ कर लेंगे तो आपका मन लगाने में और आसानी होगी। अब पता लगा कि आप पढ़ने बैठे हैं और वीडियो कॉल पे दोस्त पार्टी कर रहा है, देख रहे हैं, तो मन लगेगा? कहीं नहीं लगेगा। तो आप बार बार अभ्यास करिए। अब से मेरे से आप लोग क्लास में पूछते हैं सर मन नहीं लगता पढ़ने में, कभी जवाब नहीं दूंगा, यही जवाब सुन लीजिए, अभ्यास ही न तू कौन थे। अभ्यास करो और उस अभ्यास में वैराग्य सबसे महत्वपूर्ण काम आएगा। वैराग्य से जो मन है वो कंट्रोल में आता है। जब आप दो तीन पार्टियों को छोड़ देंगे ना, चौथी पार्टी में जाने के लिए आपको सोचना ही नहीं पड़ेगा, आप कहेंगे मैं नहीं जाऊंगा, मेरा निश्चय है। तो वैराग्य जब आपको मन, आपको चारों तरफ से सोना लदा रहेगा, फिर भी अगर आपके उसके प्रति चाह नहीं है तो क्या होगा, उस सोने का कोई अर्थ नहीं है, आपके अंदर चोरी की भावना नहीं आएगी, आपके अंदर कोई लालच नहीं आएगा और मन अपने आप नियंत्रण में आने लगेगा। तो बार बार अभ्यास करिए। एक तो ये सीख अपने जीवन में आप उतार लीजिए। अंत में मैं एक बात आप लोगों से और करना चाहूंगा। एक चीज बच्चों, तुम लोग अभी क्या हो, अभी आ, आ, अभी एक प्रारंभिक अवस्था में हो, अपनी आयु शुरू कर रहे हो, जीवन आपके सामने बना हुआ है। कर्म और भाग्य दोनों सत्य हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है, समझ लीजिएगा। हाँ, ये जरूर है कि भाग्य कोई आ, कोई जादू से नहीं आता है, जो कर्म आप अभी कर रहे हैं उसी से भाग्य बनता जाता है, वही बाद में आप भोगते हैं। तो एक बात जो गीता बताती है कि अवश्यमेव भोक्तव्यम कृत कर्म शुभाशुभम, ठीक है, ना भुक्तम क्षीयते कर्म कल्प कोटिश तैरपी। कर्म आपने जो किया है वो निश्चित ही भोगना पड़ेगा, वो कितने भी काल बीत जाएं वो कर्म ऐसे खत्म जलेगा नहीं। इसलिए जो शुभ कर्म, जो अच्छा कर्म किए हो उसका भी अच्छा फल भोगोगे, जो बुरा कर्म किए हो उसका बुरा फल भोगोगे। तो क्यों ना हम अच्छा ही फल भोगें या अच्छा ही कर्म करें। वैसे तो बहुत आध्यात्मिक में आ जाएंगे तो दोनों कर्मों से अलग होने की बात कही जाती है, लेकिन फिर भी आपके स्तर पर कम से कम आप शुभ काम करिए जिससे आपका नतीजा शुभ आए। इस शुभ कर्म में आपकी अपनी पढ़ाई है, अपने धर्म का पालन करो। धर्म का ही पालन करना सबसे इंपॉर्टेंट है। धर्म क्या है? जिसे हमें धारण करना है, जो हमारा कर्तव्य है। साधारण भाषा में बिल्कुल आपके जो हमारा कर्तव्य है, एक अच्छे विद्यार्थी बनो, एक अच्छे पुत्र बनो, एक अच्छे भाई बनो, एक अच्छा सहपाठी बनो और अपना कर्म करते जाओ। शुभ कर्म करो ताकि शुभ फल भोगना पड़े, वरना कल की देखो, कल की डेट में तुम्हें कहीं गिड़गिड़ाना नहीं पड़ेगा, किसी के दरवाजे नहीं जाना पड़ेगा अगर ये कर्म तुम्हारा स्ट्रांग है। नहीं तो आप कहीं भी जाओगे, कर्म खराब है तो बा, सारी बाधाएं उसी कर्म के रूप में आपके सामने आती हैं। चाहे वो परीक्षा में फेल होना हो गया, चाहे वो बीमारी हो गई, चाहे वो किसी से दुश्मनी हो गई, चाहे ये मानसिक टेंशन हो गया।
आप देख लीजिए, आप खुद देख लीजिए ना, कल ही आपको चैलेंज करता हूं, कल दिन भर अच्छे से पढ़ाई करिए, रात को अच्छी नींद ना आए तो नाम बदल देना, और दिन भर टाइम बर्बाद कर देना तो रात को फिर डिप्रेशन होगा कि अरे यार ना मैं पढ़ पा रहा हूं ना कुछ हो पा रहा है। देख लीजिए, लेकिन दो दिन बढ़िया से पढ़ लीजिए, तीसरे दिन से कॉन्फिडेंट आ जाएगा, यार मैं तो बड़ा अच्छा कर रहा हूं। ऐसे ही पूरा जीवन है। तो गीता से एक सीख ये भी ले लेना कि अवश्यमेव भोक्तव्य कृत कर्म शुभाशुभम, शुभ अशुभ कर्म भोगने ही पड़ते हैं, कोई इसको हटा नहीं सकता है। इसलिए जब भोगना ही पड़ेगा, इसको जैसे लॉ न्यूटन का लॉ ऑफ है, law of Newton, law of demand है, लॉ ऑफ सप्लाई है इकोनॉमिक्स में, इसी तरह अलग अलग आर्किमिडीज का प्रिंसिपल है, इसी तरह हमारा लॉ ऑफ कर्मा है, कर्म का भी सिद्धांत है। और कर्म का सिद्धांत वैज्ञानिक है, वो ये कहता है कि आपने जो कर्म किया है वो भोगना ही पड़ेगा। साइकिल में टायर में हवा नहीं है तो अगर कम है और पथरीले रास्ते पे जाओगे तो पंचर होगी, कोई रोक नहीं सकता। इसलिए कर्म अपने बेहतर रखो, पढ़ लेना अच्छे से या मत पढ़ लेना, कर्म बिगड़ने मत देना। अंदर से आवाज आती है गलत काम है, नहीं करना है, मत करना, नहीं करोगे तो चैन से सोओगे। तो ये कुछ बहुत बेसिक बातें मुझे आपसे करनी थी। गीता पर तो बहुत चीजें हैं जहां से मैं और बातें आपको निकाल के ला सकता हूं। मैं कोशिश करूंगा हर धर्म ग्रंथ की कुछ अच्छी बातें आपको बताऊं। ये सेशन से आपको कैसी सीख मिली, कैसा लगा, ये मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, और आपके जीवन से ये कितनी जुड़ रही है ये जरूर बताइएगा। फिर मैं आगे इस पर और आपको प्रकाश डालूंगा। खूब मन लगाकर पढ़िए, हमारी शुभकामनाएं हैं आपके साथ। अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।